Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र Bsc nd year में है तो केमिस्ट्री का हम फर्स्ट पेपर लेके आए जो 2022 के एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। तो इसमें हमें जो सेकंड है उसमें क्या क्या हमें पढ़ना है वो ध्यान से देख लीजिए। देखिए यह है Bsc nd year वालों के केमिस्ट्री का फर्स्ट पेपर है जिसे हम Inorganic Chemistry बोलते हैं। तो Inorganic Chemistry के अंदर हम क्या क्या पढ़ेंगे, ठीक है, तो क्या क्या हमें देखना है 2022 के एग्जाम के लिए। बस 2022 में इतना ही पढ़ लेना है, बाकी कुछ नहीं पढ़ना। यहां से आप देखोगे तो 85% प्लस मिलेगा और बहुत सारी यूनिवर्सिटी में मतलब कि प्लस देखने को मिलेगा 85% से ऊपर, एक भी परसेंट नीचे होगा। जैसे ही आपका पेपर होता है हमें आप सेंड कर दीजिए, व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। जैसे ही आप हमें सेंड कर दोगे हम उसका सोल्यूशन पूरा आपको बताएंगे कि देखो हमने जो क्वेश्चन दिए वही क्वेश्चन रिपीट हुए। और देखो ये 2019 से हम करते चले आए, 2019, 2020, 2021, तीन साल से लगातार हम क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करा रहे हैं और सारे क्वेश्चन वही आते हैं जो हम एग्जाम में आपको देते हैं, ठीक है, और वही क्वेश्चन आपके रिपीट होते हैं। देखो यहाँ देखो क्या रहने वाला है, पहला क्वेश्चन को ध्यान से याद कर लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। कॉपर परिवार के जो एलिमेंट होते हैं कॉपर परिवार के, ठीक है, तो जिसमें जैसे कौन कौन से होते हैं, जैसे कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, तीन होते हैं। तो आवर्त सारणी में इसकी स्थिति बता देनी है, क्या क्या किस पोजीशन पर ये उपस्थित होते हैं, ठीक है, कौन कौन से, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड, ठीक है। ये आवर्त, ये कॉपर परिवार के एलिमेंट कहलाते हैं। इसको अच्छे तरीके से आप देख लेना है कॉपर फैमिली को, ठीक है, अच्छे तरीके से देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे, ये है देखो आयरन, उसके बाद में आता है आयरन और कोबाल्ट और निकल की स्थिति पोजीशन आपको बताना है, कौन सी पोजीशन में आते हैं। सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट जो आपको रहेगा, जो हर साल एग्जाम में पूछा जाता है, वो पूछा जाता है थ्री, जो थ्री डी संवर्ग श्रेणी के जो एलिमेंट होते हैं उसकी तुलना करने के लिए बोलता है फोर डी और फाइव डी श्रेणी एलिमेंट से, ठीक है। तो याद करना ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि थ्री डी संवर्ग श्रेणी की तुलना करने के लिए बोलता है गुणधर्म के आधार पर, वो बोलता है फोर डी और फाइव डी श्रेणी तत्वों से, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो अंकी यौगिक किसे कहते हैं, इसको आप देखिए संकुल यौगिक क्या होते हैं, कॉम्प्लेक्स जिसे बोलते हैं, बहुत अच्छी तरीके से इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, शॉर्ट में बनता है, इसको आप याद करके जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे हम लोग। देखो ये होता है वर्नर के उपसंयोजक सिद्धांत के बारे में, ठीक है, इसको अच्छे तरीके से आप देखेंगे। और होता है एक होता है कीलेट यौगिक, उसका वर्गीकरण के बारे में, क्लासिफिकेशन के बारे में पूछता है, जो कीलेट कंपाउंड होते हैं उसको क्लासिफिकेशन के बारे में पूछता है, आप इसको याद करके जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है जिसे कहते हैं बैलेंस बॉन्ड थ्योरी। देखो बैलेंस बॉन्ड थ्योरी को बीबीटी के नाम से सिंपल पूछ लेता है, और बैलेंस बॉन्ड थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मोस्ट पे लगा देना, 2022 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। बैलेंस बॉन्ड थ्योरी, उसकी सीमाएं, लिमिटेशन भी साथ में पूछता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको रट के जाना है आपको। और साथ ही साथ आपसे यहां से एक क्वेश्चन बनता है, या तो आपसे पूछेगा लेंथेनाइड संकुचन क्या होते हैं, उनके कारण उसके इफेक्टेड मतलब प्रभाव पहुंचाने वाले एलिमेंट कौन कौन से होते हैं, और साथ ही साथ एंटीनाइट एलिमेंट। देखो लैंथेनाइड एलिमेंट और एंटीलाइड एलिमेंट, यहां से एक क्वेश्चन 100% बनता है, वो भी शॉर्ट में बनेगा, किसी ना किसी यूनिवर्सिटी में पूछ लेता है। ये दोनों को अच्छे तरीके से पढ़ लेना, ठीक है। ये 100% एग्जाम में हर बार में बनता है, हर साल पूछा जाता है, ठीक है। और इसकी देखो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में पूछा है, इसी के बारे में, और साथ परमाणु और आयनिक त्रिज्या, आयनिक त्रिज्या अलग से आपसे पहुंचता है, ये शॉर्ट में क्वेश्चन बनता है, ये शॉर्ट में क्वेश्चन बनता है आयनिक त्रिज्या के बारे में, ठीक है, इसको आप देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप टिक लगाएंगे, देखिए अपने बुक नो जो भी नोट्स पे आप तैयारी कर रहे हैं उस पर कर लीजिए। यदि आपके पास नोट्स बुक वगैरह नहीं है तो हमारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप टेलीग्राम पर जाइए और टेलीग्राम पर आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। टेलीग्राम पर जाइए, वहां सारे नोट्स मिल जाएंगे, या फिर हमारे व्हाट्सएप पे आप एक हमारे मैसेज कर दीजिए और मैसेज में आपको सारे रिप्लाई भी मिल जाएंगे, ठीक है। नोट्सों के लिंक आपको वहां शॉर्ट में मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बताया, बोलता है देखो संकरण निर्माण कैसे होता है, आप ये देखेंगे। साथ ही साथ विद्युत रासायनिक श्रेणी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको मैंने शॉर्ट ट्रिक से आपको याद कराया है, उस वीडियो को जरूर देख लेना बिल्कुल शॉर्ट में, ठीक है। और आईपीसी नाम आपसे पूछता है 2 से 3, ये 2 से 3 नंबर से ही बनते हैं। 4 क्वेश्चन पूछेगा जो आधे आधे नंबर के होंगे, 2 नंबर से पूछा था, ज्यादा नंबर से नहीं पूछा जाता। आप हो सके तो कर लेना, वरना अथवा में भी क्वेश्चन इसका बन जाता है, ठीक है। और ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, जिसे हम रिडॉक्स विभव बोलते हैं, इसका उपयोग क्या हो, कहां कहां किया जाता है, ये क्या महत्व है वो आप देखेंगे। मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड्स क्या होते हैं, इसको आप अच्छे तरीके से पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए इस क्वेश्चन को टिक लगा लीजिए। अम्ल क्षार के लुईस सिद्धांत, उनके वर्गीकरण, उनकी सफलताएं, उनकी सीमाओं के बारे में। ये क्वेश्चन जो बनता है वो शॉर्ट में ही बनता है बेटा, ये भी क्वेश्चन शॉर्ट में बनता है कि अम्ल क्षार के लुईस सिद्धांत के बारे में बताइए, उसके क्लासिफिकेशन, उसकी सफलताएं और उनके लिमिटेशन के बारे में हम लोग याद करेंगे, ठीक है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। समझ रहे हो मेरी बात। बेसिक एंड एसिड कह सकते हैं, देखो बेस एस, देखो यहाँ कह रहा है एसिड एंड बेस, ठीक है, लुईस कॉन्सेप्ट आपसे पूछ रहे हैं यहाँ, और क्लासिफिकेशन मेरिट एंड डिमेंटेड, इसके बारे में आपको देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसको आप देख लीजिए ध्यान से। आप क्वेश्चन को टिक लगा लीजिए, आपके पास बुक, नोट्स, गेस्ट पेपर सारे कुछ पड़े होंगे, आप उसको अच्छे तरीके से वहां से याद करिएगा, ठीक है। चलो, यदि नहीं है तो आप हमारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हम सारी सुविधाएं आपको प्रोवाइड करा रहे हैं ताकि कोई भी आपको फ्यूचर में कोई दिक्कत ना हो और ना कोई प्रॉब्लम आनी चाहिए आपके फ्यूचर में। यहाँ देखो बोल रहा है अम्ल और क्षार अभिक्रियाओं के बारे में आपको देख लेना है, अम्ल और क्षार अभिक्रिया क्या होती है, ठीक है। अवक्षेपण अभिक्रिया क्या होती है। आप सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि आप नोट्स को हमारे डाउनलोड कर लेना, बिल्कुल शॉर्ट में इनके बारे में आंसर दे रखे हैं, बिल्कुल शॉर्ट में आप 1 से 2 बार पढ़ेंगे आपको याद हो जाएगा पक्का, ये मैं आपसे कह रहा हूं, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। देखो उसके बाद में बोला है कि संकुलीकरण अभिक्रिया क्या होती है, आप इसको देखेंगे। और यहां बोला गया है जो देखो यहां बोला गया है सिक्कों को, सिक्कों से सोना, चांदी और कॉपर कैसे प्राप्त किया जा सकता है। कोई मान लीजिए कोई सिक्का है, उस सिक्के से हम सोना, चांदी और कॉपर कैसे प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। ये करने की विधि, ये सबसे ज्यादा एमजेपी यानी रोहिलखंड में ये बनता है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, आप इसको पढ़ के जाइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन को आप एक बार ध्यान से देख लीजिए। यहां देखो बोला गया है कि जो ऑरिफेरस कोबाल्ट होता है उससे गोल्ड का निष्कर्षण किस प्रकार से होता है वो आप देखेंगे, और मैक अर्थात फॉस्फोरस, ठीक है, और साइनाइड विधि से आपको सॉल्व करना है, ये पूछा गया है। साथ ही साथ यहाँ बोला गया संक्रमण धातु क्या होती है, देखो संक्रमण धातु संकुल यौगिक का निर्माण करते हैं, तो ये आपको स्पष्ट करना है कि जो संकरण धातु होते हैं वो संकुल यौगिक का निर्माण करते हैं। आप संकुल कंपाउंड का आ, कह सकते हैं कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का निर्माण करते हैं, इसको आपको कॉन्सेप्ट को सिद्ध करना है। साथ ही साथ लैंड कह सकते हैं लिगेंड किसे कहते हैं, लिगेंड की अलग से परिभाषा पूछता है कि लिगेंड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लिगेंड आपको शॉर्ट में बनेगा देखने के लिए, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन को बेटा टिक लगा लो फटाफट, जो जो क्वेश्चन दे रहा हूं इसके अलावा कुछ एग्जाम में नहीं बनेगा। इस क्वेश्चन को देखिए, सी यू टू प्लस बोला गया है, टू पॉजिटिव चार्ज है इस पर, क्या यौगिक प्राय रंगीन होते हैं जबकि जेड एन टू प्लस के यौगिक सफेद, इसका कारण क्या है, इसका कारण क्या है, ये ऐसा क्यों होते हैं, इसके बारे में आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि आचुंबकत्व किसे कहते हैं, लौह चुंबकत्व किसे कहते हैं, प्रतिलौह चुंबकत्व किसे कहते हैं, आप इसके बारे में परिभाषाएं देख लेंगे शॉर्ट में, ये आपसे बनता है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ये क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे, जिसे कहता है केंद्रीय धातु के प्रभावी परमाणु संख्या, जिसे हम ई ए एन बोलते हैं। तो ई ए एन मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको हम क्या बोलते हैं, देखो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर, ठीक है। तो ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, इसमें ही आपसे एक 18 इलेक्ट्रॉन 18 इलेक्ट्रॉन बोलते हैं रूल पूछ लेता है, नियम पूछ लेता है, रूल पूछ लेता है कि 18 इलेक्ट्रॉन रूल के बारे में बताइए, या फिर अक्रिय गैस क्या होती है, वो इसके ही अंतर्गत आ जाती है। पूरा क्वेश्चन एक क्वेश्चन में आपको देखने को मिलेगा। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए Paper Hacker को, ठीक है। Paper Hacker के जितने भी चैनल है, जैसे कि BSc BSc by paper hacker है, उसको आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। व्हाट्सएप नंबर है, हमें मैसेज करिए, आपको वहां लिंक मिल जाएंगे सारे हमारे जो नोट्स हैं। आप Play Store पर भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, Play Store पर भी पढ़ सकते हैं। सारी सुविधाएं हम लोगों ने की है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहां बोला गया है आयनीकरण समन्वयता किसे कहते हैं, जलीय समन्वयता किसे कहते हैं, प्रकाशीय समन्वयता किसे कहते हैं और त्रिविमीय समन्वयता किसे कहते हैं। इसको आप शॉर्ट में देखना चाहते हैं तो वीडियो प्रोवाइड हो रही है, उनको देखते रहिए, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये। शॉर्ट में आपको देख, ये सब ये आपको अलग अलग देखने को मिलेगा। यहां से चार आपको जो समन्वयता देख रहे हैं, इसमें से दो समन्वयता हर यूनिवर्सिटी में पूछी जाती है, आप उनको याद करके जाइए, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहां से ध्यान से देखेंगे। यहां बोला है अम्ल क्षार के आरोही नियम अवधारणा दीजिए, उनकी सफलता उनकी सीमाओं के बारे में बताइए। कि वो हमसे पूछ रहा है कि जो अम्ल क्षार की जो आरोही नियम अवधारणा है उनकी सफलताएं क्या क्या रही हैं और उनकी सीमाएं कौन सी रही हैं, उनके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपसे कॉन्सेप्ट पूछ लेता है। लक्स फोल्ड जो कॉन्सेप्ट है, लक्स जो फोल्ड कॉन्सेप्ट बोला जाता है, संकल्पना बोली जाती है, ये आपसे शॉर्ट में बनता है, आप इसको मोस्ट इंपोर्टेंट पे लगा देना ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। यू देखो यहां बोला गया है यूसेनोविक यूसनोविच की अवधारणा क्या थी, कॉन्सेप्ट क्या था, ठीक है। तो यूसनोविच की अवधारणा भी आपसे पूछ लेता है, आप इसको भी अच्छे तरीके से शॉर्ट में लगा लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, ठीक है। आप इतने क्वेश्चन पढ़ने के बाद में आप 85% प्लस लाएंगे, मतलब कि आपको 90% भी ऊपर मिलेगा यहां से देखने को। हमने बहुत सारी यूनिवर्सिटी में 90% प्लस, 95%, 97% फंसा है। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। यहां देखो, यहां बोला गया है बेटा HCl जल तथा द्रव अमोनिया दोनों ही एक प्रबल अम्ल है, स्पष्ट कीजिए। आपसे स्पष्ट करने के लिए बोलता है कि इसको आपको क्या करना है, स्पष्ट करना है बेटा, स्पष्ट करो। ये बोलता है कि HCl जो HCl जल है, द्रव अमोनिया दोनों ही क्या है, प्रबल अम्ल है, स्पष्ट करो, ये हमसे पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया, इस क्वेश्चन को लॉन्ग में लगा देना, ये क्वेश्चन आपसे लॉन्ग में बनता है और ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये बेटा ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको याद रख लेना। ये वाला डी ब्लॉक एलिमेंट किसे कहते हैं, डी ब्लॉक को संक्रमण तत्व भी बोलते हैं, इसकी परिभाषा बताइए, ठीक है। इसको हम संक्रमण तत्व भी बोलते हैं, D element, D group element बोलते हैं इसको। और यहाँ देखो इसमें पूछता है कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बताइए, चुंबकीय गुण बताइए या संकरणीय यौगिक के बारे में आपको एक्सप्लेन करने को बोलता है। ये लॉन्ग में बनता है और ये आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप सभी लोग जरूर बताएं। आशा करता हूं वीडियो पसंद आई होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करेंगे और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करें। कोई भी दिक्कत है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी नोट्स को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। सारे वीडियो आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक दे रखा है आपको। जो केमिस्ट्री के फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों पेपर देखने को मिलेंगे, BA फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों पेपर देखने को मिलेंगे, BA वालों के लिए भी और Bcom वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कराते हैं, हाई स्कूल वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट, इंटर वालों के लिए। आपका भाई बहन कोई भी है तो हमारे चैनल को जरूर बताना कि Paper Hacker को अभी सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you for watching the video, bye bye दोस्तों।